बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिरहीम अस्सलाम अलेकूम आज हम बनाएंगे कपकेक इसको बनाना बहुत ही आसान है यह कितना परफेक्ट लग रहा है इसको तोड़कर दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट और मज़ेदार है आईए बनाना शुरू करते हैं यह हमने फोर एग लिए हैं इसमें 250 ग्राम पिस्वी शकर दालेंगे और इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे एकदम फलफी हो गया है अब इसमें हम 250 ग्राम ग्यहूं का आटा दालेंगे मैदे की जगा पर हम ग्यहूं का आटा यूस करेंगे यह हेल्थ के लिए अच्छा रहता है इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह मिक्स हो चुका है इसमें 50 ग्राम जीतना घी डालेंगे वन टीस्पून बेकिंग पॉरर दालेंगे और हाफ टीस्पून बेकिंग सोडा दालेंगे आप अपनी मर्जी के फ्लेवर भी दाल सकते हैं मैं इसमें बटर स्कॉट एसेंस डाल रही हूं यह 7-8 ड्रॉप्स जितना डाल रही हूं इन सब को भी मिक्स कर लेंगे यह मिक्स हो गया है इस तरह की पोरिंग कंसिस्टेंसी रखेंगे अब हम इसे मोल्डर में डालेंगे हमने यह पेपर कप्स लिए हैं बैटर को हाफ कठोरी से बढ़कर दालेंगे ज्यादा फुल नहीं भरेंगे ज्यादा दालेंगे तो उपर आकर गिर जाएगा इसमें हम कलरफुल टुटी फूटी दालेंगे आप इसके बजाए ड्राइ फूट भी दाल सकते हैं हम बेकिंग के लिए बरतन लेंगे इसमें रिंग रखेंगे और मोल्डर को रख देंगे इसकी थाली ढखकर 5 मिनिट मीडियम फ्लेपर पकाएंगे और 10 मिनिट स्लो फ्लेम पर रखेंगे 15 मिनिट हो चुके इसको चेक करेंगे माशालला एकदम परफेक्ट बनकर तयार हो गए हैं अब इसको निकाल लेंगे यह देखिए हमारे कपकेक बनकर तयार है वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट और शेर करिए और भी अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए अच्छी